नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं बिहार के कृषि मंत्री ने इस्तीफा दे दिया है और इस्तीफे में जो इल्ज़ाम लगाया वो इल्ज़ाम लगाया कि भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार मिली जुली सरकार थी Nitish kumar के साथ, वो सरकार की पॉलिसी एग्रीकल्चर में आज भी चल रही है और हमने सरकार इसलिए नहीं बनाई है कि वो उनकी पॉलिसी चले। मज़े की बात यह है कि यही सुधाकर सिंह जो आरजेडी के एक बड़े नेता के बेटे हैं, 2010 में भारतीय जनता पार्टी के टिकट से चुनाव लड़े थे। अब आप सोच लीजिए कि आरजेडी का बड़ा नेता, एक ऐसा नेता जो कि आरजेडी की स्थापना के समय पर लालू प्रसाद यादव के कंधे से कंधे मिलाकर खड़ा हो, जगदानंद सिंह, और जगदानंद का बेटा बीजेपी से चुनाव लड़े और चुनाव हार जाए 2010 में। 2019 में वो फिर चुनाव लड़े 2021 में, और फिर वो चुनाव आरजेडी के टिकट से लड़े और आरजेडी के टिकट से वो चुनाव जीत जाए। पहली बार विधायक बने और पहली बार विधायक बनकर वो कृषि मंत्री बने और उसके बाद वो इस्तीफा दे दे। तो आप सोच लीजिए कि जिस समय वो चुनाव लड़कर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आरजेडी के बैनर पर चुनाव लड़कर आए थे, जबकि भारतीय जनता पार्टी से खुद चुनाव लड़े थे, तो भारतीय जनता पार्टी तो उन, मुझे नहीं लगता कि उनको इतना परहेज होगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के टिकट से जो चुनाव लड़ चुका हो उसको भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसी से परहेज होगा, भारतीय जनता पार्टी से समस्या होगी, ऐसा लगता नहीं है। लेकिन उन्होंने आरोप यही लगाया कि भारतीय जनता पार्टी की पॉलिसीज़ के खिलाफ, एग्रीकल्चर की जो पॉलिसी थी उस पॉलिसी के खिलाफ मैं इस्तीफा दे रहा हूं क्योंकि वो पॉलिसीज़ अभी भी लागू हैं। कृषि मंत्री, आप सोचो, कृषि मंत्री ये कह रहा है कि पॉलिसी लागू है इसलिए मैं इस्तीफा दे रहा हूं, जबकि कृषि मंत्री तो बैठे इसलिए होगा कि अगर आपको पॉलिसी अच्छी नहीं लगती तो आप नई पॉलिसी बना लीजिए और नई पॉलिसी बनाकर सरकार को कन्विंस करिए। लेकिन सरकार को कन्विंस करने की बजाय, जबकि उप मुख्यमंत्री उनका है और वो इस्तीफा दे दें। कुछ दिन पहले उन्होंने एक बयान और दे दिया था, कुछ दिन पहले उन्होंने बयान दे दिया कि मेरी मिनिस्ट्री में चोर भरे हुए हैं और मैं चोरों का राजा हूं, मैं चोरों का मंत्री हूं, यानी कि मैं चोर मिनिस्ट्री में हूं, ऐसा उन्होंने बयान दिया। खूब चला भी था देश में। लेकिन अभी ये हजम नहीं होता कि ये चल क्या रहा है। क्या ये Nitish kumar लालू प्रसाद के बेटे या आरजेडी के गठबंधन पर कोई प्रारंभिक घात है?
क्या Nitish kumar इसमें फंस चुके हैं? क्या Nitish kumar के पास अब कोई साधन नहीं बचा है और वो इतने बुरे फंस चुके हैं कि वो उनको खुद समझ में नहीं आ रहा? क्या Nitish kumar के ऊपर दबाव की पॉलिटिक्स में ये इस्तीफा दिया गया? लालू प्रसाद जेल से बाहर हैं और लालू प्रसाद के जेल से बाहर आने के बाद जब पीएफआई पर प्रतिबंध लगा तो पीएफआई के प्रतिबंध के साथ उन्होंने आरजेडी वो आरएसएस पर प्रतिबंध की बात कर दी, यानी कि लालू प्रसाद यादव एक्टिव पॉलिटिक्स में कुछ सक्रियता दिखाना चाहते हैं, जबकि वो फॉडर स्कैम में, चारा घोटाले में उनको जेल हो चुकी है। अभी वो कुछ समय के लिए बाहर हो सकते हों। और ये नेता जिसने इस्तीफा दिया, इसके पिता आरजेडी बिहार के प्रेसिडेंट हैं जगदानंद जी। तो ये बात जगदानंद का बेटा जो बिहार राष्ट्रीय जनता दल का अध्यक्ष है, उनका बेटा जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है, आरजेडी के कोटे से है, बीजेपी और, आ, और, और, और Nitish kumar के गठबंधन को हराकर जीत कर आया है, वो इस्तीफा देता है, जबकि वो सोल अथॉरिटी है, वो पावरफुल स्थिति में है, कानून में संशोधन करवा सकते हैं अगर उनको अच्छा नहीं लगता तो। इसकी दो कारण हो सकते हैं। एक कारण तो मैं बारंबार बताता रहता हूं कि जो अधिकारियों का सिस्टम है, यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी से वो नहीं लड़ पा रहे हैं, वो जो कुछ, कुछ गलत अच्छा करना चाहते होंगे वो एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी के झंझावट पे फंस चुके हैं। हालांकि बिहार में कोई भी पार्टी, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या फिर आरजेडी हो या कोई और पार्टी हो, Nitish kumar चूंकि लंबे समय से वहां मुख्यमंत्री बने हुए हैं, इसलिए एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी से वहां की वो भलीभांति परिचित है और उनको वो जो एग्जीक्यूटिव बॉडीज़ हैं, यानी कि जो IAS और PCS की लॉबी है, वो लॉबी को वो अच्छे से टैकल कर चुके होंगे, दोनों के बीच में अच्छा सा गठबंधन भी चल रहा होगा। Nitish kumar ने उनको ठिकाने भी लगा दिया होगा जिन, जिन लोगों से उनको खतरा रहा होगा या जो उनकी सरकार में सहयोगी की भूमिका में नहीं होंगे। ये समस्या अगर UTTER PRADESH के मुख्यमंत्री कहते हैं तो समझ में आती है, Delhi के मुख्यमंत्री कहते हैं तो समझ में आती है, ऐसा कोई स्थान जैसे मैं कहूँ झारखंड का मुख्यमंत्री कहता है तो समझ में आता है, क्योंकि इनको बहुत लंबा समय सरकार चलाते हुए नहीं हुआ है और चूंकि किसी को 4 साल हुए, किसी को 5 साल हुए, किसी को 6 साल हुए, तो ये संभव है कि एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी अभी इन मुख्यमंत्री को कॉन्फिडेंस में लिए हो या ये मुख्यमंत्री अभी ये समझ ना पाए हो कि कौन सा अधिकारी क्या काम करेगा। लेकिन Nitish kumar लंबे समय से बिहार के मुख्यमंत्री होने के नाते पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी को अच्छे से टैकल करना जानते होंगे और पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी उनके सामने रिन्यू हो चुकी होगी, मतलब पुराना वाला रिटायर हो चुका होगा और पूरा जो भर्तियां उनके सामने हुई होंगी या उनसे कुछ समय पहले हुई, वो अब चीफ पोस्टों पर होंगे, जो मुख्य पोस्टों पर होंगे। इसलिए उनको न टैकल कर पाना सरकार के द्वारा, ये भी हजम नहीं होता। तो फिर आखिर है क्या? मैं आपको बताता हूं। Nitish kumar, जो मुझे लगता है Nitish kumar का स्वाभाविक गठबंधन अब भारतीय जनता पार्टी के साथ है, इसमें कोई शक नहीं। दूसरी, भारतीय जनता पार्टी के साथ जो सरकारें मिलकर चलती हैं उनकी एक और खास बात है कि भारतीय जनता पार्टी उंगली बहुत कम करती है, केवल वो अपने एजेंडे पर ध्यान देती है, वो अपने तुष्-, वो ऐसे एजेंडा जिसमें तुष्टिकरण के विरुद्ध वो काम करते हैं, वो प्रोग्रेस की तरफ काम करते हैं, वो प्रदेश में कोई शक्तियां ऐसी डेवलप नहीं होने देते हैं जो भविष्य के लिए खतरा हो, और वो लॉन्ग टर्म पॉलिसी पर काम करने वाले लोग हैं। तो भारतीय जनता पार्टी इसलिए अगर उनका एजेंडा पूरा होता है तो करप्शन के विषय पर लड़ती नहीं है, क्योंकि वो एक कैडर बेस्ड सेंट्रल पार्टी है, इसलिए सेंट्रल उसका सहयोग करता है। और दूसरी बात यह है कि उनको, उनमें पढ़े लिखे लोग या मैं कहूँ कि छन्ना लगाकर लोग कई संस्थानों से आते हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा वो समस्या खड़ी करने वाले लोग नहीं हैं। लेकिन आरजेडी लंबे समय से सत्ता से बाहर है और जिसने लंबे समय तक बिहार में सत्ता धारण करके रखी हो और पूरे बिहार को उन्होंने एक खेल का मैदान बना दिया हो, गरीबी रेखा के नीचे ले जाकर ऐसी जगह खड़ा कर दिया हो जहां से निकलना मुश्किल था। डेवलपमेंट तो बहुत दूर की बात, उनका एजेंडा ही यही था, जितनी कम एजुकेशन होगी, जितना गरीबी होगी, जितना बैकवर्डनेस होगा, उतना जाति समीकरण के आधार पर अच्छा खेल खेला जा सकता है और जाति समीकरण के आधार पर सरकारें बनाई जा सकती है। ये उनका फॉर्मूला था। लेकिन मोदी जी के या मैं कहूँ Nitish kumar या बीजेपी के उद्भव के बाद जो तेजी से उद्भव हुआ, उसके बाद जो सरकारें डेवलपमेंट के एजेंडे पर आई, यानी कि अब डेवलपमेंट चलेगा, देश में तुष्टिकरण नहीं चलेगा, देश को बैकवर्ड करने वाली पार्टियों का खेल उजागर होगा, ये सब कुछ शुरू हुआ। इसीलिए Nitish kumar जी जब बीजेपी के सहयोग से सरकार बनाकर चले वहां पर, तो हमने बिहार में दूसरी सिचुएशन देखी, बिहार डेवलपमेंट की तरफ चला, या बिहार में आ, मैं एटलीस्ट इतना कह सकता हूं कि लोगों के मन में या लोगों को ये दिखाई दिया कि नहीं वाकई में वहां कुछ हो रहा है। तो फिर Nitish kumar की समस्या ये है कि वो कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहते कि वो मुख्यमंत्री पद से जरा सा टस से मस भी हों। हालांकि उनका जाति बेस बिहार में कुछ नहीं है, उनका वैसा कोई अपना वेस भी नहीं है, लेकिन जब वो गठबंधन करते हैं, और ये भी तय है कि वो अगर अकेले चुनाव लड़ें बिहार में, मतलब अगर उनकी पार्टी जेडीयू अकेले चुनाव लड़ती है तो ये भी तय है कि वो कभी सरकार नहीं बना सकते। इसलिए उनको एक अलायंस की जरूरत पड़ती है जो जाति समीकरण के आधार पर चले या जो दूसरा मॉडल डेवलपमेंट के आधार पर चले।
उनके वोट और अपना कुछ सुशासन का जो उनका अपना फार्मूला रहता है, उनके वोट के आधार पर वो सरकार बना लेते हैं और मुख्यमंत्री के वो प्रबल दावेदार रहते हैं। और वहां अभी भारतीय जनता पार्टी ने पिछली बार चुनाव तो लड़ा था, पूरी शक्ति के साथ स्वतंत्र होकर लड़ा था, लेकिन वो परिणाम नहीं निकले थे जो आरजेडी और Nitish kumar के गठबंधन के बाद उन्होंने सरकार बना ली थी। बाद में वो गठबंधन टूटा क्योंकि वो स्वाभाविक गठबंधन नहीं था। फिर बीजेपी के साथ गठबंधन हुआ, चुनाव भी बीजेपी के साथ मिलकर लड़ा गया, बीजेपी के साथ मिलकर सरकार भी बनाई गई, लेकिन बाद में फिर बीच में तोड़कर कुछ समय पहले ही आरजेडी के साथ सरकार वहां बन गई। अब आरजेडी की समस्या यह है कि लालू प्रसाद इस समय बाहर हैं, जो सुपर पॉलिटिशियन हैं। बेटों को इतनी बुद्धि है कि नहीं है मुझे पता नहीं, लेकिन लालू प्रसाद ये बिल्कुल चाहेंगे कि Nitish kumar किसी तरह से बैकफुट पर आ जाएं। और अब Nitish kumar चूंकि बहुत बुरे फंसे हुए हैं, अभी अभी उन्होंने बीजेपी के साथ अलायंस तोड़ा है और बीजेपी के साथ दोबारा अलायंस एकदम बनाना इतना संभव नहीं है। और लंबा समय अगर होकर सरकार गिरती है, चुनाव लड़ते हैं, तो फिर Nitish kumar हो सकता है कि इंडिपेंडेंट कुछ कर ले या फिर बीजेपी फिर से साथ आ जाए। तो लालू प्रसाद का यहां पर निश्चित रूप से दिमाग ये होगा कि अभी अभी इन्होंने गठबंधन तोड़ा है, अभी बीजेपी इनसे रुष्ट है, लोग रुष्ट हैं, तो जितना दबाव बनाकर इनको प्रेशर में लिया जा सकता है उतना प्रेशर में ले लेना चाहिए। यही कारण है कि आप सोचिए, जगदानंद सिंह जो लालू के बहुत खास हैं, रघुवंश प्रसाद यादव की तरह, इतने खास कि राबड़ी देवी का जब नाम आया, लालू को जब जेल हुई, तो राबड़ी देवी के नाम का प्रपोजल देने वाले वो थे। दो ही लोग हैं, रघुनंदन प्रसाद वो और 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 ये। तो जगदानंद बड़े भारी पॉलिटिशियन हैं, लालू के पक्के दोस्त हैं, लेकिन उनको लालू के परिवार का सब कुछ इस तरह से मालूम है कि अगर उन्होंने अपना नाम दिया तो उनका नाम खत्म हो जाएगा, इसलिए उन्होंने राबड़ी देवी का नाम प्रपोज कर दिया और राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बना दिया, जीरो एजुकेशन होने के बावजूद। और यही हाल उनके बच्चे जब तेजस्वी और ये सामने आए तो एक तो वो दिमाग से कैसा है आपको मालूम है वो, लेकिन वो भी मंत्री है। और तेजस्वी के बारे में कह सकते हैं कमाई है उनकी, लेकिन रास्ता अभी पॉलिटिक्स सीख रहे हैं, सीख भी जाएंगे। लेकिन उसके बावजूद जगदानंद ने उनके नाम का प्रपोज किया, तो कितने खास होंगे। और बिहार प्रेसिडेंट, बिहार मतलब अगर आप कहें कि राष्ट्रीय प्रेसिडेंट नहीं, बिहार का प्रेसिडेंट, और इस समय सरकार सत्ता में हो, उनके बेटे ने इस्तीफा दिया बिना किसी कारण के दिया, जिसके पास शक्ति हो। तो ये सारी इंडिकेशन ये कहती है कि लालू प्रसाद के इशारे पर Nitish kumar को प्रेशर में कैसे लिया जाए, Nitish kumar घुटबरा या सरेंडर हो जाएं, इसके लिए ये राष्ट्रीय ये राजनीति चल रही है। लालू का इंडिकेशन दिख भी रहा है और Nitish kumar प्रेशर में भी हैं।
अब आरजेडी हावी होकर जब तक 2024 का एटलीस्ट चुनाव नहीं होगा तब तक अपने पैतरे खोलकर अपनी राजनीति को बिहार में जिंदा कर लेगी। हालांकि ऐसा लोगों का कहना था कि आरजेडी बुझ गई थी, लेकिन बीजेपी से विरोध के चक्कर में Nitish kumar ने बिहार में आरजेडी को जिंदा कर दिया पिछली बार चुनाव लड़वाकर, और इस बार आरजेडी के साथ दोबारा गठबंधन तोड़कर दोबारा सरकार बना लेना, ये अपने आप में इंडिकेशन कुछ गड़बड़ दिखता है। और आरजेडी निश्चित रूप से ये चाहेगी कि वो इतना सरवाइव कर जाएं कि वो जो उप मुख्यमंत्री हैं वो मुख्यमंत्री के दावेदारी पर सामने आ जाएं, और लालू प्रसाद ये चाहते भी होंगे कि आरजेडी दोबारा फुल फ्लैश सत्ता में आए। इसके लिए Nitish kumar का खात्मा आवश्यक है और Nitish kumar इस समय फंसे हुए हैं। Nitish kumar के पास अब कोई उपाय नहीं मुझे लगता कि है कि वो इनको काउंटर भी कर सकें। इसलिए इस तरह की राजनीति इस समय करना, ये मुझे लगता है कि लालू प्रसाद की स्ट्रेटजी है और इसीलिए ये इस्तीफा दिया गया, नहीं तो कोई कारण नहीं है ऐसा इस्तीफा देने का। और बीजेपी अछूत है ऐसा ये कह नहीं सकते सुधाकर सिंह, क्योंकि ये बीजेपी से चुनाव पहले भी एक बार लड़ चुके हैं। देखते हैं आगे की इनकी स्ट्रेटजी क्या बनती है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।